नमस्कार दोस्तों, SIRJEE CLASSES में आपका स्वागत है। तो हम लोग GEOGRAPHY पोर्शन कवर कर रहे थे SSC JE और CHSL exam के लिए। तो देखिए प्रीवियस वीडियो में मैंने आपको wild life sanctuary, national park और बायोस्फीयर रिजर्व्स के बारे में बताया था और इसके पहले भी हम लोगों ने बहुत सारे लेक्चर्स ऑलरेडी कवर कर लिए हैं, तो हमने उसका अलग से प्लेलिस्ट बना दिया है। तो आप लोग प्लेलिस्ट में जाना, आप सारे वीडियोस को देख सकते हैं और आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिंक मिल जाएगा, तो आप लोग वहां से भी देख सकते हैं। और इसके पहले देखिए मैंने आपको BIOLOGY और ECONOMICS का कंप्लीट लेक्चर्स और उसका Pdf भी हमने प्रोवाइड कर दिया है, तो आपका भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक आपको मिल जाएगा उनका, तो आप लोग वहाँ से भी जाके देख सकते हैं और Pdf आप लोग बाई कर सकते हैं। और रिमेनिंग में जो आपका अभी जैसे CHEMISTRY चल रहा है तो उसका भी हमने Pdf प्रोवाइड कर दिया है, तो इन सभी का भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा। और जो आपका GEOGRAPHY का चल रहा है तो इसका हम आपको कुछ दिन में प्रोवाइड कर देंगे, क्योंकि इसमें बहुत सारे पोर्शन अभी रिमेनिंग है। तो हम चाहते हैं कि आपका पूरा कंप्लीट तैयारी यहाँ पे हो जाए GEOGRAPHY का, फिर आपको और कहीं से पढ़ने की ज़रूरत तो नहीं पड़ेगी इस एग्ज़ाम के लिए पर्टिकुलरली। तो वो सारा टॉपिक हम इसमें कवर करते चलेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग आज का लेक्चर। तो आज जो है हम लोग इंडियन सॉइल के बारे में देखेंगे। तो इंडिया में जितने भी टाइप्स ऑफ सॉइल पाए जाते हैं तो उसके बारे में स्टडी करेंगे हम लोग। लेकिन उससे पहले हम देखेंगे कि सॉइल का किस तरीके से फॉर्मेशन होती है। तो देखिए सॉइल जो है इनका फॉर्मेशन होने में थाउजेंड्स ऑफ ईयर्स लग जाते हैं, तो अब जाके एक सॉइल की फॉर्मेशन होती है। तो जो सॉइल जो फॉर्मेशन इनका होती है तो उस समय ये लेयर्स में पाए जाते हैं और जो सॉइल का अरेंजमेंट होता है तो ये बहुत सारे लेयर्स में होते हैं, तो उन लेयर्स को होरिजन बोला जाता है। अब देखिए जो मेन जो लेयर्स होते हैं सॉइल के, जैसा कि आप फिगर में आप यहाँ पर देख सकते हैं, तो जब से सबसे ऊपर वाला जो पोर्शन होता है उसको हम लोग टॉप सॉइल बोलते हैं, फिर उसके बाद जो बीच वाला रहता है उसको सॉफ्ट सॉइल बोलते हैं, और जो सबसे नीचे का जो पार्ट रहता है सॉइल का वो होता है आपका बेड रॉक होता है। तो अब जितने भी लेयर होते हैं सॉइल के, यहाँ पे जैसे टॉप सॉइल, सब सॉइल या फिर जो पेरेंट रॉक हो गया, तो सभी का अपना एक कैरेक्टरिस्टिक होता है, तो जो कि हम लोग यहाँ पे एक करके देखेंगे। तो सबसे पहले देखिए जो कि आपका टॉप सॉइल है इसको होरिजन ए भी बोलते हैं हम लोग। तो ये जो कि इसके अंदर में ह्यूमस जो क्वांटिटी रहती है तो वो बहुत ज़्यादा मात्रा में पाई जाती है इसके अंदर में, तो इसलिए इसको ह्यूमस लेयर भी बोला जाता है, क्योंकि इसके अंदर में ऑर्गेनिक मटेरियल जो रहते हैं ये बहुत ज़्यादा मात्रा में पाए जाते हैं, जो कि हेल्पफुल होता है क्रॉप्स को ग्रो करने के लिए या फिर जो भी प्लांट्स वगैरह रहते हैं उनको ग्रो करने में ये मदद करते हैं। तो अब देखिए जो ह्यूमस सिंस ये टॉप सॉइल में पाए जाते हैं तो इसके चलते जो टॉप सॉइल होता है तो वो बहुत ही सॉफ्ट होता है, मतलब पूरे तरीके से नहीं लेकिन फिर भी वो सॉफ्ट होता है और ये पोरस नेचर का होता है। और ये पोरस इसलिए होते हैं क्योंकि अगर ये पोरस नेचर का रहेंगे तो जो भी वाटर या फिर जो और जो एयर रहते हैं तो वो अपने अंदर में ये कंटेंट करके ये रख सकता है।
और यही लेयर में जो है जो सीड जो हम लोग जैसे डालते हैं तो वो जर्मिनेशन यहीं पे होती है। और इसके अलावा जो रूट्स होते हैं प्लांट का ग्रो करते हैं, तो ये सारे टॉप सॉइल में ही होते हैं क्योंकि ये सॉफ्ट होता है और इसके अंदर भी ऑर्गेनिक मटेरियल होता है, तो ये हेल्पफुल करते हैं जैसे रूट्स को, सीड को जर्मिनेट करने में या फिर उसको फिर फर्दर डेवलपमेंट के लिए। फिर अगला देखिए जो लेयर है वो होरिजन बी या फिर सब सॉइल है। तो ये देखिए ये कंपेरेटिवली हार्डर होता है as compare to top soil के कंपेरिजन में यदि हम बात करें तो, और ये कॉम्पैक्ट भी होता है। अब उसके बाद फिर देखिए इसके अंदर में जनरली जो रहते हैं वो मेटल साल्ट्स होते हैं और स्पेशली आयरन ऑक्साइड जो रहते हैं इसमें पाए जाते हैं, जो कि आपका ये सॉफ्ट सॉइल आपका हो गया। अब देखिए जो सबसे जो नीचे का जो लेयर होता है तो वो उसको बोलते हैं हम लोग बेड रॉक बोलते हैं हम लोग। तो इसको जैसे कि पेरेंट रॉक भी बोला जाता है और ये जो है सब सॉइल के ये जस्ट नीचे वाला जो पोर्शन होता है उसको बोलते हैं हम लोग। और इसके अंदर में देखिए कोई भी ऑर्गेनिक मैटर कंटेंट नहीं रहती है, जो कि आपका बेड रॉक हो गया, मतलब कि जो आपका ये जो, जो ये बेड रॉक रीजन जो है इसमें, तो अब ये जो है पूरे तरीके से स्टोन से या फिर रॉक से ये पूरे बने रहते हैं, तो इसीलिए ये बहुत ही हार्ड होते हैं। तो ये तीन जो टॉप सॉइल और जो सॉफ्ट सॉइल है और जो यहाँ पे बेड रॉक आपका है, तो इनके कैरेक्टरिस्टिक प्रॉपर्टी आपसे पूछा जाए तो आप लोग अब आंसर इसका आप लोग आराम से कर सकते हैं। तो आपने ये देख लिया कि सॉइल जो है वो क्या जैसे ये लेयर्स में पाए जाते हैं। तो आइए अब हम लोग देखते हैं कि इंडिया में जो है सॉइल्स के कितने डिस्ट्रीब्यूशन टाइप्स है। तो देखिए इंडिया में जो है बहुत सारे टाइप्स ऑफ सॉइल्स यहाँ पे पाए जाते हैं, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे जो लैंडफॉर्म है, वेराइटी ऑफ लैंडफॉर्म्स है। कहीं पे आपको जैसे मरुस्थली जगह मिलेगा, कहीं पे आपको जो हार्ड रॉक मिलेंगे। तो इस तरीके से बहुत सारे जैसे लैंड फॉर्म का वेरिएशन के चलते और क्लाइमेटिक कंडीशंस के चलते, आप जानते हैं कि क्लाइमेटिक कंडीशन भी डिफरेंट रीजन में डिफरेंट जैसा है, तो इसी के चलते जो है बहुत टाइप ऑफ सॉइल इंडिया में पाए जाते हैं। तो according to Indian Council of Agriculture Research, जिसमें कि वो एग्रीकल्चर के जो भी रिसर्च ये करते हैं, तो इनके द्वारा इंडिया में इन्होंने देखिए एट टाइप ऑफ कैटेगरी को सॉइल को इन्होंने रिकॉग्निशन किया हुआ है। तो ये जो एट कैटेगरीज को जो सॉइल जो इंडिया में पाए जाते हैं तो वो आपका लिस्ट यहाँ पे दिया हुआ है और ये कौन-कौन से रीजन में ये पाए जाते हैं तो वो चीज़ आपके लिए हमने लिख दिया है। तो सबसे पहले देखिए आपका अलूवियल सॉइल है। तो अलूवियल सॉइल जो है तो आप लोग देखिए यहाँ पे फिगर में भी आप लोग देखते चलना, यहाँ पे जो आपका जैसे मार्क आपका किया गया हुआ है इसमें ये वाला जो पोर्शन आपका जी भी है तो यहाँ पे हमने लिख दिया है। तो अलूवियल सॉइल मोस्टली आपको जैसे बिहार का पोर्शन हो गया, उत्तर प्रदेश का हो गया, तो मेजरली जो नॉर्दर्न इंडिया में जो स्टेट्स आते हैं तो वहाँ पे आपको अलूवियल सॉइल मैक्सिमम आपको देखने को मिलेंगे। और इसके अंदर में जो है मेजरली जैसे वीट, राइस हो गया, तो ये सारे क्रॉप्स उगाए जाते हैं। हालांकि इसमें ऑल टाइप्स ऑफ क्रॉप जो है उगाए जा सकते हैं अलूवियल सॉइल के अंदर में। तो ये चीज़ हम लोग आगे भी देखेंगे अभी। फिर देखिए अगला है ब्लैक सॉइल है। तो ब्लैक सॉइल जो है तो ये मोस्टली महाराष्ट्र और गुजरात इन दो स्टेट में अधिकतर ये पाए जाते हैं। तो आप लोग फिगर से भी देख सकते हैं जो ब्लैक सॉइल का है, मतलब कि ये कहाँ कहाँ पे रीजन है। तो अप्रोक्सीमेट आप लोग एक ग्राफ के थ्रू भी जो है या फिगर के थ्रू जो है आप लोग यहाँ से इसको भी याद कर सकते हैं। अगर आपको जैसे एग्जैक्टली नहीं भी याद रहेगा तो बट एटलीस्ट आप लोग रीजन आपको पता रहेगा कि ये कौन-कौन से जगह पे ये पाए जाते हैं, तो आप लोग इस फिगर के थ्रू आप लोग समझ सकते हैं। यहाँ पे इंडिया का मैप में आपको हमने जितने भी टाइप्स ऑफ सॉइल होते हैं तो उसका हमने आपको ओवरव्यू यहाँ पे दिखा दिया है। हालांकि आप लोग यहाँ से भी इसको याद रखना। फिर देखिए अगला जो वैरायटी ऑफ सॉइल है वो है रेड सॉइल है। तो ये मोस्टली जो साउदर्न स्टेट है इंडिया के, जैसे कि ओडिशा हो गया और सब ईस्टर्न ईस्टर्न और जो ईस्टर्न जो कि इधर जो इधर आपका जैसे पूर्वी प्रदेश से है जो ये स्टेट है इधर के, तो वहाँ पे भी ये पाए जाते हैं। तो ईस्टर्न स्टेट में आपको जैसे इधर में आप यहाँ पे देख सकते हैं मोस्टली जो अरुणाचल प्रदेश का रीजन हो गया और इसके बाद फिर जो नीचे का भी जो पोर्शन इसमें है तो यहाँ पे जो है रेड सॉइल पाए जाते हैं। फिर नेक्स्ट देखिए लेटराइट सॉइल है। तो लेटराइट सॉइल जो है तो मोस्टली ये जो आपको वेस्टर्न घाट्स में आपको मिलेंगे। तो मेजरली जो सह्याद्री जो हिल्स है इधर पोर्शन में, तो यहाँ पे लेटराइट सॉइल आपको इसकी क्वांटिटी ज़्यादा मिलेंगे और साथ में कर्नाटक जो रीजन है तो वहाँ पे लेटराइट सॉइल पाए जाते हैं। फिर अगला देखिए माउंटेनस सॉइल है। तो जो माउंटेनस एरियाज होंगे जैसे आपका जम्मू कश्मीर और लद्दाख का जो एरियाज होंगे तो इनमें और इधर जो आपका जैसे सिक्किम का पोर्शन हो गया और इधर जो अरुणाचल प्रदेश का रीजन है, तो इन सारे रीजन्स में आपको जो है माउंटेनस सॉइल आपको मिलेंगे। तो ये आप लोग जैसे फिगर से भी और लोकेशन जैसे कि आप जानते हैं कि कहाँ पे किस रीजन कैसा है, माउंटेन्स कहाँ पे अधिकतर है, तो इस तरीके से भी आप लोग इजीली आइडेंटिफाई भी कर सकते हैं। तो ये रीजन आपके जैसे जम्मू कश्मीर का हो गया, लद्दाख रीजन हो गया, अरुणाचल प्रदेश हो गया, तो यहाँ पे माउंटेनस सॉइल पाए जाते हैं। फिर अगला देखिए एरिड एंड डेजर्ट सॉइल है। तो ये जो है राजस्थान के जैसे पार्ट है तो वहाँ पे आपको ये मिलेंगे और राजस्थान में भी डेजर्ट है तो वहीं पे आपको डेजर्ट सॉइल मिलेंगे आपको। फिर अगला देखिए सेलिन एंड अल्कलाइन सॉइल है। तो देखिए जो सेलिन और अल्कलाइन सॉइल जो है तो ये आपको जैसे जो बिहार के जो एरिड पार्ट्स है और साथ में जो उत्तर प्रदेश है तो उस रीजन में आपको ये मिलेंगे। फिर अगला देखिए वैरायटी है पीट एंड मार्शी सॉइल है। तो ये एट टाइप के सॉइल है जो कि Indian Council of Agriculture Research के द्वारा इन्होंने बताया हुआ है। तो ये चीज़ आप लोग याद रखना। अब यहाँ पे देखिए इंडिया में जितने भी तरह के सॉइल पाए जाते हैं तो उन सभी का एक सिम एक कैरेक्टरिस्टिक होता है कि जितने भी इंडियन सॉइल होते हैं तो ऑलमोस्ट वो जो रहते हैं तो वो नाइट्रोजन में और जो है ये नाइट्रोजन की कमी रहती है उनके अंदर में, लेकिन उनके अंदर में पोटाश की मात्रा जो बहुत ज़्यादा होती है। तो इसीलिए देखिए जब फर्टिलाइजर्स जब बनाए जाते हैं, फर्टिलाइज़र जब अप्लाई किया जाता है तो फर्टिलाइज़र जैसे जब बनाते हैं तो उसके अंदर में जो क्वांटिटी रहता है एन पी के का, यानी कि इसमें एन पी आपका जैसे नाइट्रोजन का हो गया जो कि यूरिया के थ्रू प्रोवाइड की जाती है। उसके बाद देखिए पी मतलब यहाँ पे आपका फॉस्फोरस हो गया जो कि डी ए पी ये अगला अपना नाम है इसका। फिर के आपके मतलब इसका हो गया पोटाश हो गया जो कि ऑर्गेनिक नेचर का होती है। तो ये जो क्वांटिटीज़ होता है फर्टिलाइजर्स में मिलाए जाते हैं तो वो आपका four is to two is to one का रेशो मिलाया जाता है, क्योंकि नाइट्रोजन की बहुत ज़्यादा कमी रहती है इंडियन सॉइल में, तो इसीलिए जब फर्टिलाइज़र तैयार किया जाता है उसमें नाइट्रोजन आपको क्वांटिटी जो उसका जो रेशियो रहता है वो ज़्यादा होती है। और फिर उसके बाद जो है उसके बाद फिर आपका फॉस्फोरस की रहती है और सबसे कम क्वांटिटी में रहता है जो रहता है आपका वो हो गया, इसमें पोटाश का हो गया, क्योंकि पोटाश जो है ये ज़्यादा पाए जाते हैं इंडियन सॉइल में। तो इसी रेशियो से जो है फर्टिलाइजर्स जो है मतलब कि ये तैयार किए जाते हैं। तो ये बनाया ही जाता है फर्टिलाइजर सॉइल्स को देखते हुए कि वो किस, जैसे कि वो किस रीजन किस चीज़ से लैक करता है। तो ये जितने भी इंडियन सॉइल्स आपके होंगे तो आपको सभी में ये याद रखना ही होगा कि जैसे उसमें नाइट्रोजन की कमी होती है और मैक्सिमम मतलब कि वो किसमें रीच होते हैं तो वो पोटैश में रहते हैं। तो ये चीज़ आपसे मेजरली पूछा जाता है। तो आइए अब हम लोग यहाँ पे जितने भी मेजर टाइप्स ऑफ सॉइल पाए जाते हैं तो उसके बारे में डिटेल में देखते हैं। तो सबसे पहले अलूवियल सॉइल के बारे में देखते हैं। तो देखिए जो अलूवियल सॉइल है तो ये ऑलमोस्ट जो है ये सबसे ज़्यादा सॉइल पाया जाता है इंडिया में। तो ये लगभग 24% जो है लैंड सरफेस को अकेले कवर करते हैं। और ये जो आपको है जैसे इंडो इंडो और गंगा ब्रह्मपुत्रा का जो प्लेन्स है, जैसे प्लेन के बारे में आपको ऑलरेडी हमने आपको बता दिया, तो उन सारे रीजन्स में आपको मिलेंगे। और आप जानते हैं कि जो गंगा जैसे जहाँ से भी ओरिजिनेट होती है तो ये बहुत सारे स्टेट से पास करते रहती है, तो वो जो भी इसके प्लेन्स बनते हैं तो वहाँ पे आपको अलूवियल सॉइल मिलेंगे। इसके अलावा जो कोस्टल प्लेन्स होते हैं कोस्टल एरियाज़ में, और इसके अलावा जो रिवर वैलीज होते हैं तो वहाँ पे इन सभी रीजन्स में आपको अलूवियल सॉइल आपको मिलेंगे। और इसके अंदर में जो अलूवियल सॉइल्स होते हैं तो आपको जैसे सैंड हो गया, लोम हो गया और क्ले हो गया, तो ये सारे चीज़ जो है ये डिफरेंट प्रोपोर्शंस में आपको मिलेंगे, ये जो अलूवियल सॉइल होता है इसके अंदर में। तो देखिए इसके अंदर में जैसे क्वांटिटी किसकी ज़्यादा होती है तो रिच कंटेंट किस में होते हैं और ये पुअर कंटेंट किसमें होते हैं। तो मैंने आपको बताया था कि जितने भी इंडियन सॉइल्स होते हैं तो उसमें जो है नाइट्रोजन की कमी होती है। तो इसमें भी जैसे अलूवियल सॉइल आपका है तो इसके अंदर में नाइट्रोजन की कमी रहती है और ऑर्गेनिक की भी जो क्वांटिटी रहती है तो वो भी इसमें पुअर कंटेंट रहती है। लेकिन रिच कंटेंट किसका रहेगा तो जैसे पोटैश हो गया और फॉस्फोरस हो गया। तो ये चीज़ अगर आपसे पूछा जाएगा कि जैसे ये किसमें ज़्यादा इसमें पाया जाता है या रिच क्वांटिटी वो ज़्यादा से ज़्यादा वो कौन सा रहते हैं तो वो आपको पोटास हो जाएगा। पुअर किसमें रहता है तो नाइट्रोजन में रहती है। और देखिए जो अलूवियल सॉइल्स है तो इसमें ऑलमोस्ट जो है सभी तरफ सभी तरफ के जो क्रॉप्स हो जो उगाए जा सकते हैं अलूवियल सॉइल के अंदर में। तो इसमें जो मोस्टली जैसे मेज़ हो गया, जैसे और वीट राइस हो गया, तो ये बहुत सारे जो क्रॉप्स होते हैं जो अलूवियल सॉइल में उगाया जाता है। और मोस्टली आप देखते हैं कि नॉर्दर्न इंडिया में लगभग हर एक टाइप का जो क्रॉप्स होते हैं, कुछ कुछ को छोड़ के जो इम्पोर्टेंट होते हैं वो भी हम लोग आगे लेटर ऑन डिस्कस करेंगे। तो सभी तरह के जो क्रॉप्स उगाए जाते हैं, जैसे मोस्टली बिहार, यूपी हो गया और भी जो स्टेट्स होते हैं तो वहाँ पे ये अलूवियल सॉइल्स पाए जाते हैं। और देखिए जो अलूवियल सॉइल्स है तो इसके दो तरह के सॉइल्स इसके होते हैं, एक होता है नया अलूवियल सॉइल और एक होता है ओल्ड अलूवियल सॉइल। तो देखिए जो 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 आपका जैसे न्यू अलूवियल सॉइल जो होता है तो उसको हम लोग बोलते हैं खादर बोलते हैं। ये चीज़ मैंने आपको ऑलरेडी भी बता चुका हूँ जब मैंने आपको जब वो वाला जब मैंने आपको प्लेन्स के बारे में स्टडी वहाँ पे आपको कराया था उस समय, तो उसमें भी मैंने आपको बताया हुआ था कि जो खादर है तो ये जो है एक न्यूअर अलुवियल सॉइल होता है। और ये जो है डिपॉजिट कब होता है कि जैसे जो रिवर्स होते हैं जब वो फ्लो करते हैं तो अपने साथ जो है वो मिट्टी ले आते हैं, तो ये उसी के चलते डिपॉजिट्स होते हैं। तो खादर वही हो गया आपका न्यू अलुवियल सॉइल हो गया। और ये जो है ज़्यादा फर्टाइल होता है जो कि बांगर से, जो कि ये आपका ओल्डर अलुवियल सॉइल है। इसके अंदर में जैसे बहुत सारे कंकड़ और जो पत्थर जो रहते हैं तो उस तरह के, और साथ में कैल्शियम कार्बोनेट रहते हैं इसके अंदर प्रेजेंट रहते हैं। तो ये उतना अलुवियल जैसे जो जो बांगर आपका ये उतना फर्टाइल नहीं रहता जितना कि आपका खादर रहता है। तो ये दो चीज़ आप लोग याद रखना। फिर देखिए अगला है ब्लैक सॉइल है। तो ब्लैक सॉइल जो है तो इसको हम लोग अदर नेम इसका भी बोला जाता है, वो है रेगुर सॉइल है। तो ये भी आपसे बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया हुआ है कि जैसे regur is also known as, तो इसको ब्लैक सॉइल को ही बोला जाता है, या फिर इसको ब्लैक कॉटन सॉइल भी बोला जाता है, क्योंकि ब्लैक सॉइल के ब्लैक सॉइल में ही कॉटन बहुत ज़्यादा मात्रा में उगाए जाते हैं। तो देखिए जो ब्लैक सॉइल है तो इसका कलर जो है डार्क कलर की होती है, यानी कि डार्क ब्लैक कलर की होती है, क्योंकि इसके अंदर में टिटनोफेरस मैग्नेटाइट प्रेजेंट रहती है। तो ये भी आप लोग याद रखना कि जो ब्लैक सॉइल है तो इसका डार्क ब्लैक कलर किस कारण से होती है, क्योंकि इसके अंदर में टिटनोफेरस मैग्नेटाइट इसके अंदर में प्रेजेंट रहती है। और देखिए जो ब्लैक सॉइल है तो ये मोस्ट सूटेबल होता है ड्राई फार्मिंग के लिए। ड्राई फार्मिंग कहने का मतलब है कि जब पानी की अवेलेबिलिटी बहुत ज़्यादा बहुत कम रहती है ऐसे रीजन्स में जहाँ पानी नहीं रहती उतनी मात्रा में, तो वहाँ पे जो है ब्लैक सॉइल मतलब कि उस समय के लिए जो है ब्लैक सॉइल उस पर क्रॉप जो है बहुत ज़्यादा मात्रा में उगाए जा सकते हैं। तो ये डिपेंड करता है कि वो क्वांटिटी उसका कितनी है। तो इसमें एक प्रॉपर्टी होती है ब्लैक सॉइल का, एक खासियत इसकी होती है कि ये जो है वाटर को या फिर मॉइस्चर को ये रिटेन करके रख सकता है। अब देखिए यहाँ पे फिनोमिना क्या होता है, यहाँ पे आप फिगर से समझिए कि देखिए जब रेनी सीजन जब होता है यानी कि जब बरसात होती है तो उस समय जो है जो ब्लैक सॉइल होता है तो ये फूल जाती है, यानी कि स्वेल कर जाता है जब वाटर इसके ऊपर में पड़ती है तो। अब देखिए जब ये फूल जाता है पूरे तरीके से तो वो अब क्या करेगा कि अपने अंदर जो मॉइस्चर को स्टोर कर लेता है। और जब विंटर सीजन आता है, जैसे ड्राई सीजन, उस समय बारिश नहीं होती है, तो उस समय देखिए इसके जो मिट्टी रहते हैं तो इसके बीच में आपको दरार पड़ जाएंगे। ये चीज़ आपने नोटिस भी किया होगा, यदि आपने ब्लैक सॉइल देखा होगा तो उसके बीच में क्रैक आ जाते हैं। तो ये होता है क्योंकि देखिए ये क्या करते हैं, सिकुड़ जाता है और जो वाटर जो रहते हैं, मॉइस्चर जो रहते हैं, तो अपने अंदर में ये अपने अंदर में ये रिटेन करके रखे हुए रहते हैं। और जब इसके अंदर में क्रॉप्स जब मतलब कि इसको जैसे प्लगिंग करके इसके ऊपर में जब क्रॉप्स उगाए जाते हैं तो जो मॉइस्चर जो रहता ऑलरेडी जो प्रेजेंट रहते हैं इसके अंदर में, तो वो फिर जो वो सपोर्ट करते हैं क्रॉप्स को ग्रो करने में। तो ये इसकी खासियत होती है। तो इसीलिए इसको बोलते हैं हम लोग कि ड्राई फार्मिंग के लिए ये सूटेबल है बहुत ज़्यादा, क्योंकि इसके पास हाई रिटेंशन कैपेसिटी होती है वाटर का। बाकी और जो SOILS होते हैं तो वो इतना मात्रा में जो है रिटेन करके नहीं रख पाते हैं जितना कि ब्लैक सॉइल रखते हैं। तो देखिए इसके अंदर में जो मेन क्रॉप्स उगाए जाते हैं तो मेन तो आपका जैसे कॉटन तो हो ही गया, इसके अलावा जैसे शुगर केन आपका हो गया और साइट्रस फ्रूट हो गया। तो साइट्रस फ्रूट में आपका जैसे कि ऑरेंजेस हो गया, तो इसीलिए महाराष्ट्र में आप देखते हैं कि ऑरेंजेस जो है सबसे ज़्यादा अधिकतर वहाँ पे पाए जाते हैं या उगाए जाते हैं वहाँ पे।
फिर नेक्स्ट देखिए रेड सॉइल है। तो देखिए जो रेड सॉइल होते हैं तो इनका जो डेवलपमेंट होता है कि जब क्रिस्टलाइन क्रिस्टलाइन और जो मेटामॉर्फिक जो रॉक्स होते हैं तो जब इनका डिसइंटीग्रेशन होता है तो उन्हीं के चलते उन्हीं से जो है रेड सॉइल की फॉर्मेशन होती है। और ये जो रेड सॉइल होते हैं तो ये आपको ऐसे रीजन में मिलेंगे जहाँ पे बहुत ही ज़्यादा हेवी रेनफॉल होते हैं। तो इसीलिए देखिए ये जो सॉइल्स होते हैं तो इनके अंदर में फेरो मैग्नीशियम मटेरियल की इसके अंदर में बहुत ज़्यादा प्रेजेंस रहती है और इसमें ये रिच होते हैं। और इनका जो रेड कलर होता है तो इनके अंदर में रेड कलर इसलिए होती है क्योंकि ये जो सॉइल्स होते हैं तो इसके अंदर में आयरन ऑक्साइड प्रेजेंट रहते हैं। और आप जानते हैं कि जो आयरन के चलते ही जो रेड कलर रहती है ब्लड के अंदर में, तो आयरन ऑक्साइड भी जो रहते हैं इसके अंदर में पाए जाते हैं, तो इसीलिए इसकी कलर जो है रेड कलर की होती है। जैसे कि आप फिगर में आप देख सकते हैं ये आपका रेड सॉइल का है। अब देखिए जो रेड सॉइल होते हैं तो ये, ये जो सॉइल्स होते हैं ये पोरस नेचर का ये होते हैं, लेकिन इनके पास जो मॉइस्चर कंटेन करने की जो कैपेसिटी होती है, यानी कि रिटेनिंग करने की जो कैपेसिटी होती है वो बहुत ही लो होती है। जैसा कि ब्लैक सॉइल उसके पास हाई रिटेंशन कैपेसिटी होती है, लेकिन जो रेड सॉइल है इनके पास बहुत ही लो रिटेंशन कैपेसिटी होती है मॉइस्चर का। तो इसीलिए ये जो है बहुत ही लेस फर्टाइल होता है, यानी कि क्रॉप जो है इनके ऊपर में उतना ज़्यादा फर्टाइल नहीं, इनको क-, जैसे इतना फर्टाइल ये नहीं होता है तो उतना ज़्यादा क्रॉप जो है इसके ऊपर में नहीं उगाए जा सकते हैं, जब इनके ऊपर में वाटर की जो वाटर की स्कैरसिटी जहाँ पे भी अगर रहेगी तो। तो इसीलिए देखिए अगर इसके ऊपर में क्रॉप्स अगर उगाई, उगाना पड़ता, उगाई जाती है तो उसके लिए पानी की जो अवेलेबिलिटी है वो बहुत ज़्यादा होना चाहिए। तो इस तरह के अगर सॉइल जहाँ पे भी अगर रहती है तो वहाँ पे फ्रिक्वेंटली इरिगेशन की फैसिलिटी जो प्रोवाइड करनी पड़ती है। तो यहाँ पे अगर एग्रीकल्चर अगर जैसे हो रही होगी इस टाइप के सॉइल पे तो वहाँ पे जो है हैवी इरिगेशन की ज़रूरत पड़ती है। तो इस तरह के जो क्रॉप्स होते हैं इसके ऊपर में जो उगाए जाते हैं, जो रेड सॉइल आपका है, तो जैसे इसमें बाजरा हो गया, ग्राउंडनट हो गया, पोटैटो हो गया, राइस हो गया, वेजिटेबल्स हो गया, टोबैको हो गया, रागी हो गया, तो ये सारे इंपॉर्टेंट क्रॉप्स हैं जो रेड सॉइल में उगाए जाते हैं। अब यहाँ पे देखिए जैसे मिनरल्स की बात करते हैं कि इसके अंदर में कौन-कौन से वो रिच कंटेंट होते हैं और कौन से पुअर कंटेंट होते हैं। तो ऑलरेडी मैंने आपको बताया था कि जितने भी इंडियन सॉइल्स होते हैं तो उसके अंदर में नाइट्रोजन की कमी रहती है, तो इसमें भी नाइट्रोजन की कमी रहती है और साथ में ह्यूमस भी इनके अंदर में कमी रहती है। और रिच कंटेंट किसमें रहेंगे तो वो पोटाश हो गया और आयरन हो गया, जो कि मैंने आपको ऑलरेडी बताया था ये। फिर नेक्स्ट देखिए लेटराइट सॉइल है। तो देखिए जो लेटराइट सॉइल होते हैं तो ये, ये ऐसे एरियाज में फॉर्मेशन होती है इनकी जहाँ पे बहुत ज़्यादा हेवी रेनफॉल होते हैं, यानी कि 200 सेंटीमीटर से ज़्यादा रेनफॉल होंगे तो वहीं पे ये आपको लेटराइट सॉइल आपको मिलेंगे। इनमें देखिए एक प्रॉपर्टी होती है कि जब ये रेनफॉल होता है तो इसके अंदर में जो लाइम और सिलिका जो होते हैं तो वो वॉश आउट हो जाते हैं। या आप फिगर से आप यहाँ पे समझिए कि जब जैसे बरसात जब होती है, पानी पड़ती है इसके ऊपर में, तो इसके अंदर में जो सिलिका जो रहते हैं वो और जो लाइम और सिलिका जो रहते हैं तो वो डिजॉल्व कर जाते हैं और जो वो नीचे मूव कर जाते हैं। और इसके ऊपर में जो ऑक्साइड्स ऑफ एल्युमिनियम और जो आयरन रहते हैं तो वो फिल्टर हो जाते हैं टॉप में इसके। तो इसीलिए देखिए लेटर में जो है इसके बाद में इसकी कलर जो होती है ब्रिक ब्रिक कलर की हो जाती है। तो इसलिए इनको लेटर स्टेज में कलर, इनके अंदर में कलर आती है, तो इसलिए इसको लेटराइट सॉइल भी बोलते हैं हम लोग। तो I hope कि अब आप लोग इसको समझ गए होंगे। तो देखिए जो लेटराइट सॉइल होते हैं तो ये आपको ऐसे रीजन्स में मिलेंगे जैसे कि आपका टॉप ऑफ हिल्स हो गया, यानी कि पहाड़ जो रहते हैं उसके टॉप में आपको ये मिलेंगे, और जो माउंटेन्स होते हैं तो उसके ऊंचाइयों पे आपको ये जो है इस टाइप के सॉइल आपको मिलेंगे। तो जैसे जो हिल्स हो गए डेक्कन प्लेट्यू रीजन्स का, वेस्टर्न घाट्स का, और जो ईस्टर्न घाट्स के जो टॉप होते हैं तो वहाँ पे आपको जो है ये लेटराइट सॉइल आपको मिलेंगे। अब देखिए ये जो सॉइल्स होते हैं, जो लेटराइट सॉइल की हम बात कर रहे हैं यहाँ पे, तो ये जो है उतने फर्टाइल नहीं होते हैं, लेकिन इनके अंदर में यदि फर्टिलाइजर्स का जैसे यूज़ किया जाए तो इनको जो है सूटेबल बनाया जा सकता है फार्मिंग प्लांटेशन करने के लिए, यानी कि इनके अंदर में क्रॉप्स उगाए जा सकते हैं। तो इनके अंदर में जो मेजरली जो क्रॉप्स उगाए जाते हैं तो जैसे आपका कॉफ़ी हो गया, कोकोनट हो गया, रागी हो गया, टी स्पाइसेस हो गया, तो ये सारे जो क्रॉप्स हैं जो लेटराइट सॉइल के ऊपर में उगाए जा सकते हैं। फिर अगला देखिए माउंटेनस सॉइल है। तो देखिए जो माउंटेनस सॉइल होते हैं तो ये आपको जो है माउंटेन्स एरिया पे जो हिमालय होता है तो वहीं पे आपको मिलेंगे। तो ये जो है जैसे हिमालय हो गया, विंध्या सतपुड़ा रेंज हो गया, या फिर जो नीलगिरी है और भी जो माउंटेन्स हैं इंडिया के, तो वहीं पे आपको ये मिलेंगे। और ये जो सॉइल्स होते हैं तो इसके अंदर में जैसे कंकड़स, स्टोन्स और जो पीसेस, स्टोन के जो पीसेस होते हैं और साथ में जो पेबल्स होते हैं, तो ये सारे चीज़ इसके अंदर में ये पाए जाते हैं। हालांकि ये जो कंकड़, जो पत्थर जो जो भी पाए जाते हैं तो ये आपको डिफरेंट रीजन्स में डिफरेंट जगह पे आपको ये मिलेंगे, सब जगह आपको ये सारे चीज़ नहीं मिल सकते हैं ये, तो ये डिपेंड करता है। और देखिए ये जो है बहुत ही एसिडिक नेचर के ये होते हैं, क्योंकि इसके अंदर में जो है डिकम्पोज्ड ह्यूमस बहुत ज़्यादा मात्रा में एक्सेसिव क्वांटिटी में पाए जाते हैं। और जहाँ पे रेनफॉल अगर बहुत ज़्यादा होती है तो इसके अंदर में बहुत ज़्यादा ह्यूमस रहते हैं। तो इसीलिए इस रीजन में जो है अगर जहाँ पे ह्यूमस कंटेंट अगर ज़्यादा है और रेनफॉल जहाँ पे अधिक हो रही होगी तो ये जो है सूटेबल वहाँ पे है कल्टीवेशन के लिए, जैसे टी हो गया, कॉफ़ी हो गया, स्पाइसेस हो गया, और बाकी जो ट्रॉपिकल फ्रूट्स होते हैं जैसे कि एप्पल्स हो गया। तो आप जानते हैं कि एप्पल जो है तो ये जम्मू कश्मीर में अधिकतर ये उगाए जाते हैं, तो इस तरह के सॉइल वहाँ पे सूटेबल होते हैं इसके लिए। फिर अगला देखिए एरिड एंड डेजर्ट सॉइल है। तो देखिए जो एरिड और डेजर्ट सॉइल है तो ये मेनली ऐसे एरियाज में डिस्ट्रीब्यूटेड होता है कि जहाँ पे बहुत ही कम बारिश होती है। तो ये जैसे एरिड और सेमी एरिड हो गया रीजन्स है राजस्थान का, तो इसमें देखिए जो सॉइल्स, ये जो सॉइल्स होते हैं तो इसके अंदर में जो है large quantity of sand present रहते हैं इसके अंदर में। तो इसीलिए देखिए ये जो सूटेबल होते हैं जैसे ज्वार के लिए, बाजरा के लिए और ऑयल सीड के लिए, इसमें जो है ये ये बहुत ही ज़्यादा मात्रा में उगाए जाते हैं। और आप जानते हैं कि जैसे ज्वार और बाजरा होती है राजस्थान में मेजरली ये उगाए जाते हैं वहाँ पे। तो ये किसके अंदर में सैंड ये प्रेजेंट रहते हैं, तो ये आपको मेजरली याद रखना है इसमें से। अब देखिए इनका जो कलर होता है तो वो बहुत ही लाइट कलर का होता है और इनके अंदर में जो सॉल्ट, जो साल्ट्स होते हैं वो बहुत ही ज़्यादा हाई मात्रा में इनके अंदर में पाए जाते हैं और फास्फोरस जो रहते हैं वो भी लार्ज क्वांटिटी में पाए जाते हैं। लेकिन जैसे कि नाइट्रोजन मैंने आपको बताया था कि जितने भी सॉल्ट्स होते हैं तो उनमें बहुत ही कम मात्रा में होती है और साथ में जैसे कार्बन हो गया, कंपाउंड्स हो गए, कार्बन कंपाउंड्स हो गए, तो वो भी इसमें बहुत ही कम होते हैं।
इसके अलावा और भी सॉइल्स आपके पाए जाते हैं, जैसे कि सेलिनो अल्कलाइन सॉइल, पीट और मार्सी सॉइल हो गया। तो आपको उतना ज़्यादा डिटेल में जाने की ज़रूरत नहीं है, बस आप लोग उसका लोकेशन याद रखना कि वो जैसे कहाँ पे वो पाए जाते हैं, किस रीजन में या किस जोन में पाए जाते हैं। तो जो कि मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया था पहले वाले जो मैंने आपको दिखाया था पार्ट में। तो देखिए अब यहाँ पे हम लोग देखते हैं कि जैसे जो सॉइल्स होते हैं इंडिया के, तो उसमें रीजन्स क्या होते हैं उसके इनफर्टिलिटी होने का, यानी कि वो क्यों जो है उपजाऊ हो जाते हैं। तो इसके बहुत देखिए रीजन्स होते हैं। तो सबसे पहला है कि जो न्यूट्रिएंट्स का जो लेवल्स होता है उसमें डिक्लाइन होना। तो ये जो है जब हार्वेस्टिंग की जाती है क्रॉप्स का, तो उस समय जो है उसके जो न्यूट्रिएंट्स होते हैं तो उसके जो न्यूट्रिएंट्स के लेवल डिक्लाइन कर दी जाती है, डिक्लाइन हो जाती है। फिर अगला देखिए वॉशिंग अवे है, यानी कि जब हेवी रेनफॉल्स आती है तो अपने साथ जो है वो मिट्टी को बहा के ले जाते हैं टॉप सॉइल जो होते हैं। तो इस कारण से जो फर्टिलिटी जो ऊपर में जो प्रेजेंट रहती है तो वो ही उसको जब बहा के ले आते हैं तो जो फर्टिलिटी वो है वो जो वो वो जो उसकी जो फर्टिलिटी होती है वो लॉस हो जाती है। फिर अगला देखिए सॉइल इरोजन का केस है। तो देखिए सॉइल इरोजन का मतलब होता है कि जो अपर जो फर्टाइल जो लेयर होते हैं सॉइल का, तो उसको वॉश आउट कर देना, यानी कि उसमें लॉस हो जाना उसका। तो जब ये ऊपर का पोर्शन जो फर्टाइल जो टॉप लेयर होते हैं उसके, तो वो अगर लॉस हो जाती है तो उसी को बोलते हैं हम लोग सॉइल इरोजन। तो ये भी एक मेजर फैक्टर है इंडिया में जो कि रिस्पॉन्सिबल होता है इनफर्टिलिटी ऑफ सॉइल के लिए। फिर अगला देखिए over use of agricultural land का, यानी कि जो एग्रीकल्चरल लैंड है तो उसको बहुत ज़्यादा मात्रा में यदि उसका यूज़ की जाती है तो उस तरह से भी जो फर्टिलिटी जो है उसकी मेंटेन नहीं हो पाती है, क्योंकि अगर उसमें क्रॉप रोटेशन एक्टिविटीज़ नहीं किया जाता है, एक ही जैसे एक ही लैंड जो होती है उसके ऊपर में एक ही टाइप को क्रॉप को उगाए जाते हैं बार बार, तो उससे भी फर्टिलिटी लॉस हो जाती है। फिर अगला देखिए कि मिसमैनेजमेंट ऑफ एग्रीकल्चरल एक्टिविटीज़, तो जो एग्रीकल्चरल एक्टिविटीज़ जो होती है तो उसमें भी मिसमैनेजमेंट देखने को मिलती है, तो इस कारण से जो है फर्टिलिटी जो होती है सॉइल्स की लॉस हो जाती है। तो आप लोग इसको देखिए याद रखना। अब यहाँ पे देखिए एक मेजर सबका है कि जैसे अगर सॉइल की फर्टिलिटी जो है अगर उसको मेंटेन करके रखना होगा तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा मेथड, जैसे इरिगेशन हो गया और जो फर्टिलाइजर्स का यूज़ है उसका यूज़ करना, तो ये एक असेंशियल तो है ही। इसके साथ साथ में जैसे कंट्रोल मेथड्स जो भी हैं, जो भी मैंने आपको ऊपर में बताया था, तो ये भी अपनाना पड़ेगा, तब जाके है जो फर्टिलिटी जो मेंटेन किया जा सकता है सॉइल्स का। तो देखिए इंडियन सॉइल जैसे कि मैंने आपको ऑलरेडी बताया था कि इसके अंदर में नाइट्रोजन की और फास्फोरस की और साथ में देखिए जो पोटाश होते हैं इनके अंदर में जैसे कि क्वांटिटी आपका, आप जानते हैं कि इस सीरीज में आपका इंडिया इंक्रीमेंट करते जाती है। आप जानते हैं कि नाइट्रोजन सबसे कम होती है, उसके बाद फास्फोरस और सबसे ज़्यादा पोटाश की मात्रा ज़्यादा होती है। तो इस तरीके से अगर फर्टिलाइजर्स भी अगर जैसे हमको बनाना रहता है तो इसके अंदर में वो न्यूट्रिएंट जो है हम लोग इसको देखते हुए ही ध्यान में रख के बनाना पड़ता है। और यही चीज़ फॉलो भी किया था जो कि मैंने आपको उधर बताया था कि फर्टिलाइजर्स जो फार्मूला होती है किस तरह से अप्लाई करनी पड़ती है, तो ये सारे चीज़ इसमें फॉलो किया जा सकता है। जैसे इनके अंदर में उपजाऊ बनाना होगा तो इन टाइप इन टाइप के जो SOILS होते हैं इंडिया में पाए जाते हैं तो, और साथ में जैसे क्रॉप रोटेशन जो टेक्निक्स होती है और मिक्स्ड क्रॉपिंग का जो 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 फिनोमिना होती है, मिक्स्ड क्रॉपिंग मतलब कि जैसे एक ही लैंड में बहुत टाइप्स ऑफ क्रॉप को उगाना, और क्रॉप रोटेशन का मतलब है कि सीजन वाइज जो है क्रॉप को चेंज करते रहना। तो ये जो, ये भी दो मेन टेक्निक है जिनसे कि क्वालिटी ऑफ सॉइल्स जो है, यानी कि सॉइल की जो क्वालिटी है उसको इम्प्रूव किया जा सकता है। अब देखिए जैसे मैंने आपको एक फैक्टर बताया था यहाँ पे इरोजन का, यानी कि जो सॉइल का इरोजन जो हो जाती है, यानी कि जो अपर जो फर्टाइल लेयर होती है उसके जो लॉस हो जाती है, तो इसके रीजंस क्या है और इसके रीजन जैसे कि तो वॉश आउट तो एक फिनोमिना है ही, लेकिन इसके इफेक्ट्स क्या क्या होते हैं कि इसके चलते क्या क्या दिक्कत आगे हो सकती है, तो ये चीज़ मेजर्स आपका यहाँ पे दिया हुआ है। तो जैसे कि देखिए अगर जो सॉइल इरोजन होती है तो इसके चलते जो है रिवर्स में फ्लड आ जाती है। इसके अलावा जैसे जो ग्राउंड लेवल जो वाटर रहती है, जो ग्राउंड वाटर जो रहती है नीचे का जो लेवल रहता है तो उसमें भी डिक्लाइन देखने को मिलते हैं। और इसके साथ में जो सॉइल की फर्टिलिटी होती है तो उसमें तो डिक्लाइन तो होंगे ही, और साथ में जो कंस्ट्रक्शन जो किया जाता है डैम का तो उसकी जो लाइफ होती है तो उसमें भी डिक्लाइन हो सकती है। तो ये सारे इफेक्ट्स होते हैं सॉइल इरोजन के। तो ये जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैंने आपको बताया हुआ है तो ये आप लोग याद रखना एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। अब यहाँ पे देखिए जो भी सॉइल्स होते हैं मेन मेन, तो उसमें से जैसे आपको alluvial soil, black soil, red soil, laterite soil हो गया, तो इन इन टाइप ऑफ सॉइल जो है इंडिया में बहुत ज़्यादा मात्रा में पाए जाते हैं। तो इनका फॉर्मेशन कैसे हुआ है, तो ये फॉर्मिंग एजेंसी कौन कौन से इसके होते हैं, तो यहाँ पे आपका दिया हुआ है। जैसे अलूबियल सॉइल्स है तो आप जानते हैं कि अलूबियल सॉइल जो है तो ये वाटर के डिपॉजिट के चलते होती है। आप जानते हैं कि जो रिवर्स होते हैं जैसे गंगा और जैसे गंगा और ब्रह्मपुत्र के जो प्लेन्स एरिया जो हैं, तो जब वो रिवर्स अपने साथ बहुत सारे जैसे वो क्ले को अपने साथ ले आते हैं तो उसी के चलते जो है अलूबियल सॉइल की फॉर्मेशन होती है। तो इसकी फॉर्मिंग एजेंसी कौन हो गया, अलूबियल सॉइल का वाटर हो गया। और बाकी देखिए जो ब्लैक सॉइल है तो ब्लैक सॉइल जो है तो ये लावा का इरप्शन के चलते होती है। जब वोल्केनिक इरप्शन होती है तो उसमें से जो लावा जो निकलते हैं तो बाद में वही जो है बहुत सालों के बाद जो है वही फिर सॉइल में कन्वर्ट हो जाते हैं। तो ये ब्लैक सॉइल के लिए कौन से हो जाएंगे फॉर्मिंग एजेंसी, लावा इरप्शन हो गया। फिर देखिए अगला है रेड सॉइल है। तो रेड सॉइल के बारे में भी मैंने आपको बताया था कि जैसे जो मेटामॉर्फिक रॉक का जो सेडिमेंट्री रॉक होते हैं तो वो जब डिसइंटीग्रेट करते हैं तो उसके चलते ही रेड सॉइल की फॉर्मेशन होती है। फिर अगला देखिए लेटराइट सॉइल है। तो लेटराइट सॉइल इसके अंदर जैसे ये फॉर्मेशन होती है इसका होता है बाई लीचिंग प्रोसेस है। तो ये मेन मेन चीज़ आपका पॉइंट है जो आपको याद रखना है। अब आइए हम लोग यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस करते हैं जो कि आपके प्रीवियस ईयर में पूछे गए थे। तो क्वेश्चंस देखिए कि which of the following is not a correct statement about the alluvial soil. तो अलूबियल सॉइल के बारे में कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट नहीं है। तो पहला देखिए इसमें दिया हुआ है कि alluvial soil is most abundant type of soil found in India. तो आपको मैंने बताया था कि जो अलूबियल सॉइल्स है तो ये सबसे ज़्यादा इंडिया में पाए जाते हैं, लगभग 24% के आसपास। तो ये तो स्टेटमेंट आपका सही है। फिर अगला देखिए कि alluvial soil is generally fertile soil. तो देखिए जो अलूबियल सॉइल्स होते हैं तो ये जनरली फर्टाइल सॉइल्स ये होते हैं क्योंकि इसमें ऑल टाइप ऑफ सॉइल उगाए जा सकते हैं। फिर अगला देखिए कि alluvial soil lacks nitrogen and tends to be phosphoric. तो ये चीज़ भी मैंने आपको बताया था कि जितने भी इंडियन सॉइल्स होते हैं तो सभी में जो है नाइट्रोजन की कमी होती है।
और उसमें फॉस्फोरिक जो होते हैं वो ज़्यादा होते हैं इसके अंदर में। फिर अगला देखिए कि alluvial soils are generally comprises generally comprise high percentage of clay and retain moisture for a long time. तो ये स्टेटमेंट जो आपका ये क्या रॉन्ग आपका दिया हुआ है, क्योंकि देखिए जो अलुवियल सॉइल्स होते हैं तो इसके अंदर में क्ले नहीं, इसके अंदर में जैसे लोमी, इसके अंदर में जैसे आपका कि सैंड हो गया और लोमी हो गया और उसके साथ में क्ले भी, ये तीनों चीज़ पाए जाते हैं, केवल क्ले नहीं रहता है इसके अंदर में हाई परसेंटेज। और इसमें आपका दिया हुआ है कि retain high moisture for a long time. तो देखिए जो मॉइस्चर कंटेंट करने की जो कैपेसिटी होती है लॉन्गेस्ट लंबे समय के लिए, तो इसमें इनमें नहीं होती है, ये केवल ब्लैक सॉइल में रहती है। तो यही जो स्टेटमेंट आपका क्या है ये रॉन्ग दिया हुआ है, तो राइट आंसर आपका ऑप्शन डी हो जाएगा। बाकी सारे जो है इसके प्रॉपर्टी इसके है अलुवियल सॉइल के। फिर देखिए अगला आपका है कि for cotton cultivation which among the following soils is considered most suitable. तो कॉटन कल्टीवेशन के लिए कौन सा सॉइल सबसे ज़्यादा सूटेबल है, तो कौन सा आपका हो जाएगा राइट आंसर बी हो जाएगा, ब्लैक सॉइल हो जाएगा। तो ब्लैक सॉइल को ही जैसे बोलते हैं हम लोग, इसको रेगुल सॉइल भी बोलते हैं हम लोग, तो ये भी आप लोग याद रखना, ये भी क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया हुआ है। ब्लैक सॉइल, रेगुल सॉइल हो गया या फिर ब्लैक कॉटन सॉइल हो गया, तो तीनों नाम से आप लोग जाना जा सकता है, जाने इसको जाने जाते हैं इसको, तो आप लोग तीनों याद रखना। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which among the following type of soils has the largest area covered in India. तो लार्जेस्ट एरिया जो कवर्ड है कौन सा सॉइल्स है इंडिया में, तो वो भी आपका क्या हो जाएगा ऑप्शन बी ब्लैक सॉइल इसका हो जाएगा। Black sorry black soil alluvial soil आपका हो जाएगा। अलुवियल सॉइल जो है इसकी सबसे ज़्यादा मात्रा जो है इंडिया में पाए जाते हैं। तो ये चीज़ आपको मैंने ऑलरेडी बता दिया है। तो यहाँ पे देखिए हमने जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे सॉइल से रिलेटेड, और जैसे सॉइल का डिस्ट्रीब्यूशन पूरे इंडिया में कहाँ पे किधर है, और इनमें जो क्वांटिटी होती है किसकी ज़्यादा मात्रा में प्रेजेंट होती है मिनरल्स की, तो वो चीज़ आपने यहाँ पे देख लिया। तो आपको कैसा लगा ये लेक्चर आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताना, और आगे भी हम लोग इसी तरीके से GEOGRAPHY का पोर्शन जो है कवर करते चलेंगे। तो चलिए दोस्तों ठीक है, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।